क्या सच में हिंदू धर्म में 33 koti devi devta होते हैं? क्या है इसकी मान्यता और सच्चाई? आइए जानते हैं इस वीडियो में। नमस्कार मित्रों, मैं सुषमा त्रिपाठी स्वागत करती हूँ आप सबका। अक्सर आपने लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि हिंदू धर्म में तो 33 koti devi devta होते हैं। कोटि का अर्थ होता है करोड़ और कोटि का अर्थ होता है प्रकार। दरअसल 33 koti devi devta की बात कोरी कल्पना है, ये शब्दों का गलत अर्थ निकालने जैसा है। शास्त्रों के 33 koti devi devta का व्याख्या करने वालों ने इसका गलत अर्थ निकालकर 33 करोड़ का आंकड़ा रख दिया। आइए जानते हैं कि 33 करोड़ देवी देवताओं से जुड़ी मान्यताएं और सच्चाई क्या है। हमारे शास्त्रों में 33 करोड़ नहीं बल्कि 33 koti devi devta बताए गए हैं। कोटि शब्द का अर्थ है प्रकार, यानी हिंदुओं के 33 प्रकार के देवता हैं। कोटि शब्द को ही बोलचाल की भाषा में करोड़ में बदल दिया गया, इसलिए मान्यता प्रचलित हो गई कि कुल हिंदुओं में 33 करोड़ देवी देवता हैं। आइए अब जानते हैं हमारे यानी हिंदुओं के 33 प्रकार के देवी देवताओं के बारे में विस्तार से। नोट करें कौन-कौन है 33 koti devi देवताओं में। 33 koti devi देवताओं में 8 वसु, 11 रुद्र, 12 आदित्य, इंद्र और प्रजापति शामिल हैं। कुछ शास्त्रों में इंद्र और प्रजापति के स्थान पर दो अश्विन कुमारों को 33 koti devi देवताओं में शामिल किया गया है। कौन थे 8 वसु? वसु शब्द का अर्थ है वसने वाला या वासी। धरती पर वसने वाले देवता को 8 वसु कहा गया। धर धरती के देवता हैं, अनल अग्नि के देव, अनिल वायु के देव हैं, आप अंतरिक्ष के देव हैं, प्रभास आकाश के देव हैं, सोम चंद्रमास के देव हैं, ध्रुव नक्षत्रों के देव हैं, प्रत्युष या आदित्य सूर्य के देव हैं। अब नोट करें 11 रुद्रों के नाम। 11 रुद्रों के नाम स्क्रीन पर दिए गए हैं, आप इन्हें नोट कर लें। आपके समय का ख्याल रखते हुए हम सारे नाम स्क्रीन पर दे रहे हैं, आप उन्हें नोट कर लें। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट करना ना भूलें।